नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। अभी की सबसे बड़ी खबर प्रधानमंत्री narendra modi के भाई को लेकर सामने आ रही है। दरअसल प्रधानमंत्री narendra modi के भाई और all India fair price shop dealers federation के उपाध्यक्ष prahlad modi ने मंगलवार को संगठन की विभिन्न मांगों को लेकर दिल्ली के जंतर-मंतर पर धरना देते हुए नारेबाजी की है। प्रहलाद ने बताया कि संगठन के प्रतिनिधि मंडल ने लंबे समय से चल रही जो है अपनी 9 सूत्री मांगों को लेकर पीएम narendra modi को ज्ञापन सौंपा है। उन्होंने कहा कि कॉस्ट ऑफ लिविंग बढ़ाई जा रही है, महंगाई और दुकानों को चलाने में अब लोगों को काफी दिक्कतें हो रही है। दुकानों को चलाने में आने वाले खर्च में वृद्धि के बीच हमारे मार्जिन में महज 20 पैसे प्रति किलोग्राम की वृद्धि करना एक क्रूर मजाक है। उन्होंने कहा कि हमें केंद्र सरकार से राहत देने और हमारे वित्तीय संकट को खत्म करने का अनुरोध किया है। उन्होंने बताया कि एआईएफपीएसडीएफ बुधवार को राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक करेगी, जिससे आगे के एक्शन की रणनीति तय की जाएगी। और साथ ही यहां पर जिस तरह से prahlad modi ने सवाल अब खुद अपने भाई narendra modi पर उठाए हैं कि आखिर सरकार जो है हक के लिए काम नहीं कर रही है। सरकार आज जो है एआईएफपीएसडीएफ में जिस तरह से दरों में बढ़ोतरी कर रही है, जिस तरह से आज जो है, अ, यहाँ पर कॉस्ट ऑफ लिविंग महंगी होती जा रही है, ऐसे में महंगाई और दुकान चलाने में लोगों को काफी दिक्कतें हो रही है और इसी की मांग को लेकर जंतर-मंतर पर बैठे हैं यहाँ पर narendra modi के भाई prahlad modi। और अब धरना देते हुए जो नारेबाजी हो रही है, यहाँ देखा जा रहा है कि इस नारेबाजी में, इस धरने प्रदर्शन में राज्य के कई लोग जो है वो शामिल हुए और विभिन्न राज्यों से जो है यहाँ पर समर्थन देने के लिए लोग जुटाए जा रहे हैं। धरना प्रदर्शन के साथ साथ यहां देखा जा रहा है कि एआईएफपीएसडीएफ के राष्ट्रीय महासचिव अब बुधवार को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला से भी मिलने की योजना बना रहे हैं। उन्होंने कहा है कि संगठन उचित मूल्य वाली दुकानों से बचे जाने वाले चावल, गेहूं और चीनी के साथ ही खाद्य तेल और दालों पर होने वाले नुकसान के लिए मुआवजे की मांग कर रहा है। और उनका साथ ये भी कहना है कि मुफ्त वितरण के पश्चिम बंगाल राशन मॉडल को देश भर में लागू किया जाए। लेकिन अब देखना यही है कि राष्ट्रीय महासचिव और यहां पर जिस तरह से पीएम narendra modi के भाई prahlad modi जिस तरह से यहां पर प्रदर्शन कर रहे हैं, इस प्रदर्शन के बाद जो उनकी मांगे हैं क्या सुनी जाएगी, क्या खुद प्रधानमंत्री narendra modi अपने भाई के इस मांगों को सुनेंगे और पूरा करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।